आइए प्रिय छात्रों, तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो स्टेटिस्टिक्स का पार्ट है आपका सिग्निफिकेंस और मेजर ऑफ डिस्पर्जन, यानी कि विचलन या इसे कहें अपकिरण की विशेषताएं एवं माप। तो इस टॉपिक पर हम डिस्कशन करेंगे जो स्टेटिस्टिक्स Geography में है आपका स्टेटस स्टेटिस्टिक्स Geography के अंदर एमए जो कर रहे हैं, सिलेबस के अंदर जो आपका है एमए Geography के अंदर, तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है। और बाकी आपके जिन्हीं के अंदर यानी कि और भी मैथ के अंदर भी ये आपका है, तो मतलब दोनों के अंदर ही है। और जिनके भी लिए ये आप वीडियो आपने चला रहे हैं तो आपके लिए ये उपयोगी वीडियो है, यानी कि आपने ये वीडियो तभी देख रहे हो आप जब आपको आपके सिलेबस में है किसी न किसी रूप से, और ये आपके नेट के एग्जाम में जो Geography के नेट का एग्जाम है तो उसके अंदर भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, सवाल भी आते हैं, और मतलब क्वेश्चन निकालने के भी आ जाते हैं, डेफिनेशन वगैरह इससे रिलेटेड भी पूछ लिया जाता है। तो इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा, तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे तो, ज़बरदस्ती नहीं तो आपको अच्छा लगे तो। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो ये मैं जो नंबर है आप नोट कर लीजिए मेरा, nine three five zero three four four seven two seven. तो ये मेरा नंबर है तिरानवे पाँच सौ तीन चौवालीस सात सौ सताईस। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मैसेज कर दीजिएगा, आपको पूरी पीडीएफ आपके पूरे सिलेबस की प्रोवाइड करवाई जाएगी। और आगे चलिएगा, हम शुरुआत करते हैं आज के हमारे टॉपिक की। तो यहाँ बात आ जाती है कि अपकिरण या विचलन, मेजर ऑफ डिस्पर्जन, यानी कि अपकिरण के माप या विचलन के माप क्या है, इनकी विशेषता के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले विचलन या अपकिरण, मेजर ऑफ डिस्पर्जन किसे कहते हैं। विचलन का अर्थ परिभाषा, थोड़ी सी पीडीएफ बनाने में थोड़ा सा धुंधला हो गया है तो लगभग आपको विजुअल हो रहा होगा, क्लियर थोड़ा सा नहीं दिख रहा, लेकिन बाकी काम चल जाएगा, थोड़ा कई बार हो जाता है वीडियो पीडीएफ बनाने में। तो कहता है कि विच-, विचलन का अर्थ परिभाषा, सामान्य भाषा में अपकिरण विचलन का तात्पर्य बिखराव या विविधता से माना जाता है, यानी कि बिखराव या विविधता, यानी कि कोई चीज़ बिखरी हुई है, अलग है, डिफरेंस है, विविधता है, विविधता है, जैसे कि जैव विविधता यानी कि अलग अलग है तो उसे कहा जाता है। विविधता जीवन में ही नहीं, संख्यांकित तथ्यों में भी न्यूनाधिक रूप में विद्यमान होती है, यानी कि हमारे जीवन में बहुत सारी विविधताएं हैं, कभी सुख दुख। उसी प्रकार स्टेटिस्टिक्स के अंदर भी ऐसे, अ, डाटा होता है जो उनके अंदर क्या होता है, बिखराव होता है। जब सर्वे करके आप अलग-अलग डाटा कलेक्ट करके लाते हैं तो वो अलग-अलग होता है।
आगे देखते हैं कि अतः अपकिरण, बिखराव, डिस्पर्जन या सेक्टर या प्रसार अथवा विचरण को कहते हैं। यानी कि इस कुछ भी आ जाए, ये इसके पर्यायवाची शब्द है। अपकिरण, डिस्पर्जन हो गया, सेक्टर हो गया, स्प्रीड हो गया, तो विचरण हो गया, वेरिएशन कहते हैं। किसी श्रेणी के प्रत्येक पद मूल्य की माध्य से कितनी दूरी स्थित है, यानी कि हमने माध्य, आपको पता है मीन कैसे निकाला जाता है। मीन जैसे कि हमने जितनी टोटल संख्या, मान लीजिए टोटल संख्या कितनी है, जैसे कि कोई कोई सात स्टूडेंट है, एक दो तीन चार सात स्टूडेंट हैं, उनके टेस्ट लिया गया बीस नंबर का, और उनमें बीस में से कितने नंबर आए, तो उन टोटल नंबर्स को, या फिर आप आपके जो सब्जेक्ट की आप परसेंटेज निकालते हैं वो भी ऐसे निकालते हैं कि जितने आपके नंबर होते, होते हैं, माने कि चार सौ में से आपके तीन सौ नंबर आए, ठीक है, और जितने भी सब्जेक्ट है, मान लीजिए आप पाँच सब्जेक्ट है, तो इसको आप डिवाइडेड करेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा, पाँच छः तीस, तो आपका साठ आ जाएगा। तो साठ पर साठ साठ आ जाएगा, यानी कि मल्टीप्लाई आप हंड्रेड, ऐसे ही आपने परसेंटेज निकालते हो, यानी कि परसेंटेज निकालते हो तो ऐसे साठ आ जाएगा। तो आपकी मीन क्या निकल के आ जाएगा, साठ निकल के आ जाएगा। तो इसी प्रकार मीन जो है, मीन से क्या है कि जैसे मीन निकाल दिया तो मीन से कितनी दूरी पे अथवा उसका माप कितना छोटा या बड़ा है, अपकिरण कहलाता है। यानी कि इसको आगे हम जब सवाल निकालेंगे उसे बेस्ट समझेंगे। जैसे मैंने कहा कि आ, किसी के मान लीजिएगा पाँच सौ, फिर से एक और एग्जांपल लेते हैं कि पाँच सौ में से किसी व्यक्ति के परसेंटेज ऐसे ही तो हम निकालते हैं, यानी कि किसी के परसेंटेज ऐसे निकालते हैं, ठीक है। परसेंटेज तो हम ऐसे आइडेंटिफाई कर देते हैं, जैसे कि दो जीरो से दो जीरो कट गई तो पाँच छिका तीस, तो ये साठ परसेंट हो गया। अगर किसी के पाँच सौ में से तीन सौ नंबर आते हैं, साठ परसेंट हो गया। और दूसरा ये तरीका होता है कि आपको क्या है कि आपके औसतन कितने हैं, यानी कि औसत, औसत ऐसे ही तो निकालते जितना होता है, जैसे कि तीन सौ है और पाँच सब्जेक्ट है तो साठ आ गया। साठ का मतलब क्या है, ये परसेंट, ये साठ आ गए, यानी कि साठ का मतलब क्या है कि मीन ये कहता है कि आपके प्रत्येक सब्जेक्ट में साठ नंबर है, जबकि ऐसा नहीं होता। और इस साठ से ये जो वेरिएशन है वो कितना दूर है, उसे ही हम क्या कहते हैं, अपकिरण कहते हैं। इसको आप जब आपका सवाल आएगा तो उससे बेस्ट तरीके से समझ पाओगे। बाउले के अनुसार विचल, विचलन पदों के विचरण का माप है, ये आप डेफिनेशन याद रखना बाउले की। आगे है रिगलमैन के अनुसार विचलन वह सीमा है जहां तक आकार या पदों के गुणों एक दूसरे से भिन्न होते हैं अतः उसे भिन्न भिन्नता की मात्रा कहते हैं। ये डेफिनेशंस आपको यों की त्यों लिखनी है। कोनार के अनुसार अपकिरण विचलन का तात्पर्य जिस सीमा तक व्यक्तिगत पदों में भिन्नता होती है उस उसकी मात्रा माप को विचलन अप, विचलन या अपकिरण कहते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे कहते हैं W F F L Dick B S Brooks के अनुसार विचलन अपकिरण प्रसार प्रसार एक केंद्रीय मूल्य के दोनों तरफ चर मूल्यों के विचलन बिखराव की सीमा को कहते हैं। ये बहुत सारी डेफिनेशन ऐसे ही। किसी श्रेणी में किसी माध्य के निकट संख्याओं के ढेर समूह को बिखराव को मात्रा को विचरण अथवा अपकिरण कहा जाता है। ऐसी बहुत सारी डेफिनेशन है, दो तीन आपको याद कर लेनी है। अब हम देखते हैं कि विचरण का महत्व क्या है, महत्व क्या है, आखिरकार क्या महत्व इसका, तो ये देख लेते हैं हम। कहता है कि विचलन का महत्व किसी भी तुलनात्मक अध्ययन के किसी भी क्षेत्र में विचरण अथवा पद मात्रा के आकार से जुड़े हुई संबंधित समस्याओं का अध्ययन करने में अपकिरण एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है और आवश्यक उपकरण के रूप में कार्य करता है। उसके बाद में देखिएगा, उसके बाद में यह व्यापक है, इसका उपयोग आर्थिक, सामाजिक, औद्योगिक, व्यापारिक सभी क्षेत्रों में किया जाता है। यानी कि हर एक फील्ड के अंदर इसका हम यूज़ करते हैं। जब हमारे पास जिस प्रकार का डाटा है, चाहे सोशल रिलेटेड डाटा है, इंडस्ट्रियल का डाटा है, बिजनेस से रिलेटेड कोई डाटा है, तो उसके अंदर सॉल्यूशन करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। सामाजिक एवं आर्थिक क्षेत्रों में आय व्यय के वितरण की समानता या असमानता का अध्ययन करना अपकिरण विचलन द्वारा ही संभव होता है। यानी कि क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आय की समानता और असमानता का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है, तो अपकिरण विचलन के द्वारा ही संभव होता है। प्राय हम माध्य पर विश्वास करते हैं, किंतु माध्य द्वारा निकाले गए निष्कर्ष भ्रामक और गलत सिद्ध होते हैं। अपकिरण की महत्वपूर्ण संख्याओं की अनुपस्थिति में माध्य पर विश्वास करना उसे अंधे मनुष्य के समान होगा जो मात्र माध्य एवरेज तापमान की सूचना पर परछाया के, के लिए तंबू लगाने की स्थान चुन लेता है। तो इसी प्रकार है, ठीक है। तापमान की अनदेखी करने पर ठंड में जम जाना, धूप में सूख जाना स्वाभाविक होता है। तो आगे थे अपकिरण विचलन के माप, यानी कि अपकिरण यानी कि मेजरमेंट किससे किया जाता है कि अपकिरण को, डिस्पर्जन को कैसे हम मापते हैं। तो संख्या की अध्ययन के लिए अपकिरण के माप का ज्ञान होना आवश्यक है। यानी कि आपको संख्या की यानी कि स्टेटिस्टिक्स का जब आप अध्ययन करते हैं तो अपकिरण के जो मेजरमेंट हैं उनका नॉलेज आपको होना चाहिए, उसके बगैर काम नहीं चलेगा। काफका के अनुसार किसी श्रेणी में किसी माध्य के निकट संख्याओं के ढेर के बिखराव का माप अपकिरण विचलन विचलन का माप होता है। उसके बाद में आगे हम देख लेते हैं एक बार, ये देखिए मापने की जो मेथड्स हैं किससे मापते हैं, सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार दो नंबर में या फिर बड़े में भी ये क्वेश्चन आता है आपका सोलह नंबर में एम ए स्टूडेंट तो आपके पेपर में कि विचलन की अपकिरण के मापने की विधियाँ कौन सी हैं। तो अपकिरण विचलन ज्ञात करने की प्रमुख विधियाँ हैं। नंबर एक है गणितीय रीति यानी कि मैथमेटिकल मेथड। इसके अंदर आपको ये आ जाती है सीमा रीति विधि, मेथड ऑफ लिमिट्स, विस्तार, संपूर्ण विस्तार, रेंज ऑफ टोटल रेंज, उसके बाद में चतुर्थक विस्तार, इंटर क्वार्टाइल रेंज, शतमक विस्तार, परसेंटेज, परसेंटाइल रेंज, उसके बाद में method deviation, method of deviations B के अंदर आ जाता है मेथड ऑफ डेविएशंस, और इसके बाद विचलन माध्य रीति में भी कहते हैं। चतुर्थक विचलन, क्वार्टाइल डेविएशंस है, मीन डेविएशन है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, इनको डीप हम करेंगे। बिंदु रेखीय विधि, लोरेंज वक्र, यानी कि बिंदु के द्वारा, बिंदु रेखीय विधि में क्या आ जाता है, लोरेंज कर्व आ जाता है आपका। तो सबसे पहले सीमा विधि के अंदर क्या होता है कि सीमा विधि रीति संपूर्ण विस्तार, यह विचलन का सबसे आसान माप है। विस्तार माप के सबसे बड़े और सबसे छोटे अंतर को कहते हैं, यानी कि टोटल रेंज क्या होता है, यानी कि हाईएस्ट माइनस लोवेस्ट, इसका ये सूत्र होता है। यानी कि हाई, यानी कि अगर किसी व्यक्ति के चार सब्जेक्ट हैं, चार सब्जेक्ट में किसी स्टूडेंट के एक में के अंदर उसके पचास नंबर आए हैं, एक के अंदर उसके सत्तर नंबर आए हैं, एक में तीस आए हैं, एक में पचास आए हैं, तो लोएस्ट और हाईएस्ट को देखा जाता है। जैसे कि हाईएस्ट क्या है, सेवनटीन है, सेवेंटी है, और लोएस्ट क्या है, थर्टी है। तो इसके अंदर क्या किया जाएगा, सत्तर माइनस तीस कर देंगे तो आपका कितना, चालीस, यानी कि आपका जो रेंज, टोटल रेंज कितना निकल के आ जाएगा, चालीस, ऐसे ही होता है। यानी कि हाईएस्ट माने इसका फार्मूला भी देखेंगे, देखिए ये रहा, जैसे कि ये बिल्कुल सिंपल ही है। इसका फार्मूला होता है रेंज बराबर हाईएस्ट माइनस लोवेस्ट वैल्यू। तो हाईएस्ट वैल्यू जो होती है, जैसे कि इसके अंदर हमें ये वैल्यू दे रखी है पाँच नौ बारह तीन पंद्रह, कोई भी ये डाटा हो सकता है, किसी के नंबर हो सकते हैं या किसी और किसी प्रकार का भी डाटा अगर आपको दे दिया जाए व्यक्तिगत श्रेणी यानी कि इंडिविजुअल सीरीज के अंदर, तो इसके अंदर क्या किया जाता है, हाईएस्ट, हाईएस्ट इसके अंदर हम देखेंगे कितना है पंद्रह, लोवेस्ट कितना है तीन, तो पंद्रह एच हाईएस्ट एच और लोवेस्ट तीन, तो पंद्रह में से तीन गया कितना बच गया बारह, तो बारह आपका क्या हो जाएगा, आपका रेंज निकल के आ जाएगा। तो ये रेंज होता है, बिल्कुल सिंपली है, यानी कि हाईएस्ट माइनस यानी कि हाईएस्ट वैल्यू में से लोवेस्ट वैल्यू घटाने के बाद जो हमें मूल्य प्राप्त होता है उसे हम रेंज कहते हैं। रेंज वो वाली रेंज नहीं जो टीवी या मोबाइल फ़ोन की होती है, बल्कि रेंज से पता चल जाता है कि हाँ भाई जो वैल्यू है इनके बीच में है। हालांकि इससे सही डाटा का प्रदर्शन नहीं होता, जैसे कि हम कहते हैं कि पाँच तीन और पंद्रह है तो बीच का ये बारह निकल गया, तो क्या बारह इसकी रेंज है, यानी कि बारह के आसपास की क्या वैल्यू है, नहीं है, ये भी सही माप नहीं है, इससे भी कुछ कमियां हैं, तो इसलिए और आगे आविष्कार किया गया और मेथड्स अपनाए गए। तो उसके बाद में अगला आता है आपका उसके बाद में आगे आता है आपका चतुर्थक यानी कि इंटर क्वार्टाइल रेंज, ये क्या होता है इसके देखिएगा। अंतर चतुर्थक विस्तार ज्ञात करने के लिए श्रेणी के तृतीय चतुर्थक तथा प्रथम चतुर्थक का अंतर प्राप्त किया जाता है। विस्तार एवं अंतर चतुर्थक विस्तार में अंतर यह है कि विस्तार में अधिकतम एवं न्यूनतम पद का अंतर ज्ञात किया जाता है, जबकि अंतर चतुर्थक विस्तार में तृतीयक तृतीयक चतुर्थक प्रथम चतुर्थक का अंतर ज्ञात किया जाता है। यानी कि पहली वैल्यू क्यू वन निकाला जाता है इसके अंदर और क्यू थ्री निकाला जाता है और क्यू टू निकाला जाता है। यानी कि पर पहली value, second value, third value, इन तीनों को आइडेंटिफाई किया जाता है और इस सूत्र से आप बेस्ट समझोगे। जैसे कि इसका निकालने का जो सूत्र होता है इंटर क्वार्टाइल रेंज कैसे निकाली जाती है देखिएगा। तो इसके अंदर क्या किया जाता है कि सबसे पहले आपको क्या है क्यू वन ज्ञात करेंगे, तो इसका फॉर्मूला होता है साइज, ये दे रखा है आपको size N plus one by four, ठीक है, आइटम, आइटम यानी कि जो भी आइटम होती है, ठीक है, तो सिंपली में यह सूत्र होता है क्यू वन निकालेंगे। उसके बाद में क्यू टू निकालेंगे तो वही size of N plus one by four fourth item multiply two, क्योंकि टू निकालना है तो टू से मल्टीप्लाई, क्वार्टाइल थ्री निकालना है तो फिर उसके बाद में थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। आगे देखिए, आगे है परसेंटेज, परसेंटाइल रेंज कैसे निकालते हैं, ये देखिएगा। तो परसेंटाइल रेंज इस ज्ञात करने के लिए नब्बेवां व दसवां शतमक का अंतर निकाला जाता है। यानी कि इसके अंदर क्या होता है, परसेंटाइल रेंज के अंदर क्या होता है, पी नाइन्टी पी टेन, ठीक है, तो पी नब्बेवां शतमक और पी टेनवां शतमक ये होता है बस सिंपली इसका फॉर्मूला। यानी कि इसके अंदर क्या कर दिया जाता है, नाइन पी नाइन्टी से पी टेनवां पद, यानी कि नब्बे में से दसवां पद माइनस कर दिया जाता है, तो ये आपका शतमक विधि होती है इसके अंदर। ये है, ये नहीं आती आपके सिलेबस में ज़्यादातर, लेकिन ये आगे वाली ये इंपॉर्टेंट है। क्वार्टाइल डेविएशंस कैसे हैं, क्वार्टाइल डेविएशन की डेफिनेशन देखिएगा। क्वार्टाइल डेविएशन क्या होता है, थोड़ी सी पीडीएफ बनाने में क्लियरिटी नहीं आ रही, लेकिन आपको मैं बता दे रहा हूँ, बाकी दिख रही है आपको, क्योंकि पीडीएफ बनाती है तो थोड़ी सी धुंधली हो जाती है पीडीएफ वगैरह। चतुर्थक विचलन, क्वार्टाइल डेविएशन, किसी भी श्रेणी का चतुर्थक विचलन उसके तृतीय चतुर्थक एवं प्रथम चतुर्थक के बीच के अंतर का आधा होता है। यानी कि जो आपका क्वार्टाइल डेविएशन क्या होता है, किसी श्रेणी का चतुर्थक विचलन उसके तृतीय चतुर्थक एवं प्रथम चतुर्थक के बीच का अंतर का आधा होता है। इसे निम्नलिखित सूत्र द्वारा ज्ञात किया जाता है। यानी क्वार्टाइल डेविएशन क्यू डी बराबर क्या किया जाता है, क्यू थ्री, ये देखिएगा Q three minus Q one, Q three minus Q one by two, तो ये फॉर्मूला होता है निकालने का।
अगर आपको को कोफिशिएंट निकालना हो तो उसका ये अलग फॉर्मूला होता है। उसके अंदर क्या किया जाता है आपको, Q three minus Q one, Q one ये देख रखा है आपको, और Q three plus Q one, तो ये फार्मूला होता है कोफिशिएंट निकालने का। उसके बाद में देखिएगा ये कुछ डाटा दे रखा है, जैसे कि ये सवाल दे रखा है एक प्रकार का, देखिएगा क्या करता है कि निम्नलिखित पद में कुछ छात्रों की ऊंचाई दी गई है, इसके चतुर्थक विचलन क्वार्टाइल डेविएशन या कोफिशिएंट क्वार्टाइल डेविएशन ज्ञात कीजिए। तो इसके अंदर हम ये देखिएगा तो आपके कितने पद दे रखे हैं, व्यक्तिगत ऊंचाई दे रखी है ग्यारह स्टूडेंट्स की, एक देख दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ग्यारह स्टूडेंट्स की दे रखी है। तो इसके अंदर हमें क्या निकालना होगा, तो इसके अंदर एन क्या हो गया, यानी कि एन, एन क्या हो गया, स्टूडेंट्स की वैल्यू। सबसे पहले सूत्र निकलेंगे, क्या वन निकालेंगे हम, क्वार्टाइल डेविएशन क्या वन निकालेंगे। तो इसका सूत्र क्या होता है, size of N plus one by but four items, ठीक है। तो इसके अंदर आप देखेंगे क्या है कि पद एन, एन का मतलब होता है पदों की संख्या, यानी कि कितने पद हैं, ये, ये हो गया एन, तो, तो आपका एन आ गया इलेवन प्लस वन सूत्र में ही है, फोर सूत्र में ही है, तो बारह आ गया, eleven plus one twelve by four. तो इसको जब आप डिवाइड करेंगे तो आपका, ठीक है, तो ये आपका कितना निकल के आ जाएगा, तीन निकल के आ जाएगा। तो तीन निकल के आ जाएगा, तो तीन, तीनवा पद, तीसरा पद देखेंगे क्या है, तो तीसरा पद यहाँ दिख रहा है हमें अट्ठावन है, तीसरा पद, यानी कि क्या हुआ वन टू थ्री, तो तीसरी आइटम जो क्या निकल के आ रही है, तीसरी तीन आ गया, तो तीसरी आइटम क्या है, अट्ठावन है, तो इसलिए इसका अट्ठावन आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला ऐसा ही अगला देखेंगे, क्या थ्री निकालना है हमें, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो N plus one by four item, Q three निकालना है, थ्री से मल्टीप्लाई, तो इलेवन प्लस वन ट्वेल्व और थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा आपका, बारह एक बारह वन चौबीस बारती, बारह एक बारह चौबीस बारती छत्तीस, छत्तीस, सॉरी रुकिएगा, कहाँ इसका कितना निकालना है, इसका चौंसठ आ रहा है, कि चौंसठ कैसे निकाल रहा है भाई, ये यहाँ कुछ मिस्टेक है, ऐसा नहीं होगा, ये होगा कि क्या थ्री माइनस क्या वन करेंगे, हाँ क्या सही है, सही है, सही है। देखिए यहाँ क्या है कि तीन तो मल्टीप्लाई करना ही है, उसके बाद में क्या आपका क्या, क्या हुआ आपका क्या, क्या थ्री क्या निकल गया, क्या थ्री आपका चौंसठ निकल के आया यहाँ से जब हमने किया क्या थ्री, क्योंकि ये चौंसठ कैसे निकल के आया देखिएगा, हाँ सही है, इलेवन प्लस वन किया बाय फोर, तो इलेवन प्लस वन ये फोर किया तो कितना निकल के आ गया बारह। बारह को जब चार से डिवाइड करोगे तो तीन, और तीन मल्टीप्लाई में है ही है क्योंकि फॉर्मूले के अंदर होता है तीन, क्योंकि क्वार्टाइल थ्री निकालते हैं तो उसके अंदर फार्मूला ये देखो, फार्मूला ये होता है क्वार्टाइल थ्री का, क्योंकि थ्री उसके अंदर होता ही है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा थ्री थ्री बाद में क्या हो जाएगा नाइन्थ। तो नौवीं आइटम क्या है, नौवीं आइटम देखेंगे यहाँ चौंसठ है, नौ आपका निकल के आ गया तो नौवीं आइटम यहाँ चौंसठ आपकी, तो उसके बाद में क्या हो जाएगा चौंसठ, और क्यू वन की वैल्यू निकल के आ गई हमारे पास, क्यू, क्यू वन की क्यू थ्री की वैल्यू निकल के आ गई, बस हम फार्मूला फिट कर देंगे, क्वार्टाइल डेविएशन निकल जाएगा। इसका फार्मूला ये होता है Q three minus Q one, तो क्यू थ्री की वैल्यू हमारी चौंसठ आई है और क्यू वन की वैल्यू ये अट्ठावन आई है, तो चौंसठ माइनस अट्ठावन कर देंगे बाय टू, तो इसके अंदर कितना आ गया चौंसठ छः आ गया, छः को दो से डिवाइड करेंगे थ्री, तो क्वार्टाइल डेविएशन आपका कितना निकल के आ गया थ्री निकल के आ गया। हमें कोफिशिएंट, को कोफिशिएंट निकालना है, कोफिशिएंट अगर आपको अब निकालना हो तो इसके लिए क्या करना होगा, इसका आपको सूत्र तो पता ही है, Q three minus Q one by Q three plus Q one, तो ये फार्मूला होता है। तो इस फार्मूले को फिट करेंगे तो ऊपर तो छः आ जाएगा, इसको ऐड करेंगे तो 122 हो जाएगा, और जब छः को 122 से भाग देंगे तो ये zero point zero four nine, तो ये आपका क्वार्टाइल कोफिशिएंट निकल के आ जाएगा zero point zero four nine, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या आपको समझ में नहीं आया? अगर समझ में आया तो आप कमेंट बताइएगा, अगर कोई दिक्कत है तो फिर से करवा देंगे। आगे देखिएगा कि औसत माध्य विचलन, मीन डेविएशन एवरेज डेविएशन किसे कहते हैं। जब संख्या की धनात्मक एवं ऋणात्मक चिन्हों का अवलोकन करते समस्त चिन्हों को धनात्मक मानकर संख्या की माध्य, समांतर माध्य, माध्यिका, बहुलक निकाला जाता है तो औसत विचलन कहते हैं। जब संख्या की की धनात्मक एवं ऋणात्मक चिन्हों का अवलोकन करते हुए समस्त चिन्हों को धनात्मक मानकर संख्या की माध्य, समांतर माध्य, माध्यिक, माध्यिका, बहुलक निकाला जाता है तो उसे औसत विचलन कहते हैं। इसके विचलन निकालने के सूत्र का प्रयोग किया जाता है। क्या कहता है कि यदि समांतर माध्य द्वारा निकल द्वारा विचलन निकल निकलते हैं तो उसे समांतर माध्य से पारित माध्य विचलन कहते हैं, परंतु यदि माध्यांक द्वारा विचलन निकालते हैं तो उसे माध्यांक से पारित माध्य विचलन कहते हैं। यदि बहुलक से विचलन निकालते हैं तो उसे बहुलक से पारित माध्य विचलन कहते हैं। प्राय माध्यांकों को स्थिर और प्रतिनिधि होने के कारण इसे इससे माध्य विचलन निका, निकालना अधिक तर्कसंगत है।
बहुलक अनिश्चित होने के कारण माध्य विचलन निकालने में इसका यथासंभव कम प्रयोग करना चाहिए। तो आगे हम सूत्र से बेस्ट समझेंगे। तो आपको, क्योंकि ये मैथ है, यानी ये एक प्रकार का मैथ है, यानी कि इसको शब्दों में नहीं बल्कि समझाने से आता है। तो आपको बताया कि जो आपका मीन निकालने का फॉर्मूला वो क्या होता है, सिग्मा एक्स बटा एन, यानी कि एन यानी कि पदों की संख्या, सिग्मा एक्स का मतलब होता है कि जितने पदों का टोटल जोड़ होता है। तो यहाँ देखेंगे हम किस प्रकार से, आगे देखिए फॉर्मूले से। तो इसका स्टेप्स क्या होता है कि प्राप्तांकों का माध्य मान निकाला, निकालना, एक्स का मान निकालना और एक्स विचलन होता है और जो प्राप्तांक माध्य का अंतर होता है। तो यहाँ देखिए सबसे पहले आपको ये कुछ सवाल दे रखा है, तो इसका हम औसत विचलन निकालते हैं। देखिएगा आपको सवाल दे रखा है पाँच सात नौ ग्यारह तेरह का औसत विचलन ज्ञात कीजिए। तो इसका औसत सबसे पहले ए डी यानी कि एवरेज डेविएशन जिसे हम कहते हैं, तो एवरेज डेविएशन, तो सिग्मा एक्स ये फॉर्मूला होता है, आपको पता है कि सिग्मा एक्स बटा एन ये फॉर्मूला होता है। तो इन सभी को जोड़ देंगे हम, तो इन सभी को जोड़ेंगे तो आपका कितना आ गया, पैंतालीस आ गया, पैंतालीस आ गया बटे पाँच कर देंगे तो ये आपका पाँच नहीं पैंतालीस नाइन निकल के आ जाएगा। तो नाइन, अब नाइन निकल के आ जाएगा। अब हम इसको क्या है सीरीज में बना लेंगे ऐसे, इसको हम लिख लेंगे पाँच सात जैसे सीक्वेंस में ऐसे लिख लिया हमने। इसको लिखने के बाद क्या है कि अब हमारा मीन क्या निकल के आ गया, नौ निकल के आ गया, नाइन निकल के आ गया। अब नाइन में से क्या करेंगे, फाइव को घटा देंगे, फाइव में से नाइन घटा देंगे तो माइनस फोर आ जाएगा ना, इसे कहेंगे एक्स सीरीज होती है। और इसी प्रकार सेवन में से नाइन घटा देंगे तो माइनस टू बच जाएगा, और नाइन में से नाइन गया जीरो, और इलेवन में से नाइन गया टू, और थर्टीन तेरह में से नौ गया तो फोर बच जाएगा। अभी आ गया। अब क्या करना है आपको, जो आपका क्या निकल के आया था यहाँ पर नाइन, तो अब इनको क्या है कि आगे आपका माइनस प्लस का सिंबल हट जाता है। जब आप क्या करते हो, इसका माइनस प्लस का सिस्टम इसका हट जाता है, यानी कि माइनस प्लस सिंबल नहीं रहता, तो इसे एक्स सिग्मा कहते हैं। तो ये सिंबल हट जाएगा। इन टोटल का जोड़ कर लीजिएगा, ये स्टेप करना जरूरी नहीं है, इनका सीधा ही आपको इनका टोटल जोड़ कर ट्वेल्व आ गया, ट्वेल्व का आ गया। अब इसको पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे। पाँच से मल्टीप्लाई क्यों करेंगे, क्योंकि पा, पाँच हमारी संख्या है, यानी कि ये पाँच ही दे रखी है आपकी स्कोर पाँच के ही दे रखा है, तो इसको बारह से पाँच से डिवाइड कर देंगे तो दो पॉइंट चार आपका ये जो आपका निकल के आ जाएगा, ठीक है, आपका आंसर निकल के आ जाएगा, औसत विचलन आपका निकल के आ जाएगा।
तो आगे के वीडियो में करेंगे, इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको कुछ इंटरेस्टिंग लगा हो और वीडियो बनानी है तो मुझे मोटिवेशन कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, तो मैं इस पर और वीडियो लेकर के आऊँगा। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट में बताइएगा, अच्छी लगी है, बुरी लगी है, जो भी लगी है आपको कमेंट में मुझे बताइएगा, ज़रूर बताइएगा। और आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी मिल जाएगी। आज के इस सेशन में इतना ही। आगे part two, part one, part two, part three करके मैं और भी वीडियो लेकर आता रहूँगा। चैनल के साथ बने रहिएगा। इसमें आज इतना ही सीखा और आगे करेंगे कंटिन्यू। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।